अब आपको प्रमाण देख लिजिए कि मानों को मोती दीनों मानों को मोती दीनों देवन को यम्रत असुरन को सुरा को दान कईदारों यह सागर की वाद है मानों को पहनने के लिए मोती चवदारतन देदिया देताओं को अम्रत देदिया राक्षसों को मदिरा देदिया इंद्र को एरावत देदिया काम देनु देदिया लेकिन इतना ही कमदान नहीं क्या सागर ने या अपने हिदे को पान विराजित की निसूल पान और रहने को हिदे में विस्णू को जगह दईडारो है फिर सागर में अपने हिदे में भगवान को रहने की जगह दे रखी है सागर ने कि रूठो जो संत का हुकाम नहीं आयो है कि रूठो जो संत का हुकाम नहीं आयो है और धाई अलजली में सागर पान कईदार है सब को सर्वत से लुठा दिया और महाराज जब अगस्त्रीसी को क्रोध आया तो ब्रह्मा सिव कोई काम नहीं आया धाई अंजली में पूरे सागर के जलका पान कर गया अश्व जो सागर को पी सकता है वह तुम किदर लगते हो यही कहना चाहरा हूँ कि अगर संत के सानित में साष्टाइंग दंदवत के जाओगे मेरे भाई वेहन तो जैसे सागर के जलको क्रोध में पी लिया ऐसे तुम्हारे दिल के दर्द को हर्थ से पी लेगा और मुस्कान देदेगा संतों के शानित में आने का संत का दर्शन का फल क्या है एक बार क्या हुआ भगवान स्री हरी ने देवरिशी नारत से कहा कि देवरिशी क्या कर रहे हो बोले माराज मैं सोचता हूँ कि संत के दर्शन का फल जानो आप बताओ बोले काम करो चले जाओ फला गाओ में फला आदमी के फला किसान के घर में एक भैस ने बच्चा दिया एक भैस ने बच्चा दिया वह आपको बताएगा कि संत के दर्शन का क्या फल मिलेगा हरी इच्चा देवरिसी नारद गए और जैसे आप पहुछते हैं दंड प्रणाम हुआ किसान ने उनका आसन लगाया पूजन किया अर्चना किया बंदन किया देवरिसी कैसे पधारे बोले वही आपके घर में जो बच्चा जन में दिया है वह बताएगा यह संत दर्शन का फल लेकिन यहां तो खतम हो गया खेल देवरिसी नारद सामने जाए तब तक उसका राम नाम सत्य पूरो थे देवरिसी नारद में सोचा यह तो प्रयास मिरर ठक रहा पुनाह उनके पास गए और कहने लगे महराज आप बताओ बोले अब चले जाओ नारण पार्टिल के घर में गाय ने बच्चा दिया है देवरिसी नारद का आगमन हुआ देवरिसी नारद के घर में पुनाह आगमन हुआ वहाँ पर दंड प्रणाम हुआ अतिती परायरता हुई चर्ण पकारे गए आसन दिया गया वहाँ जाकर देखा तो उसका विराम नाम सत्य पूरो थे महाराज यह तो अटपटा हो रहा है जहां जाता हूँ आही बोले चले जाएँ मान चर्ण नरेश राजेस ढ़ी यह आगम एक बच्चे ने जन्मि लिया है कि राजा के घर में बच्चे ने जन्मिया है देवरिसी नारत राजा के द्वार पर गए और जैसे उसका साक्षाट कार हुआ उसका भी काम पूरा ही हो गया देवरिसी नारत हतास हो गए भगवान अब में का करूँ संद का दर्सन का फला हमें बताएगा कोन बले चले जाओ पार्वती नती के तट पे हिमांचल की कंदराव में एक यवाश अन्यासी बैठा है अब वो बताएगा आपको कि संद के दर्सन का फल क्या है देवरिसी नारत का आगमन हुआ अब बात इस्टाप किया जाती है न राजेश जी तो थोड़ा डर भी लगता है देवरिसी नारत पोचे नमो नारायन महराज नमो नारायन आओ विराजवासर पर बताओ कैसे पदारे बोले भाई बताओ तो सही पर डर लगे बोले क्यूं बोले अभी तक जिनको बताये ना उसका अन्वो कुछ ठीक नहीं है बोले नहीं नहीं बताओ कोई यह हिस्सवी जो रा मेरा चिराखा और को करिक तरक बढ़ावई इसाखा बताओ आप तो बोले महराज संत के दर्सन जानने के लिए गया तरह तरह की ओजनाइवनी जहां के वहां जिसके समझ गया नजर मिलते ही बेड़ा पार हो गया ना आस रही ना स्वास रही ना आसा रही ना आत्रप्ती रही वह यह उनी छोड़के चला गया अभी आपको बता रहा हूं लेकिन मुझे डर लग रहा है कहीं यहां भी मामला गड़बड़ना हो जाओ सन्यासी ने कहा मूर्ख अभी तक नहीं पता चला कि संत दर्शन का फल क्या होता है पहली बार तुझ से मिला वो मैं ही था पहली बार जिस बच्चे से मिला बेंस के वो मैं ही था संत का दर्शन पाते ही यह उनी मुक्त हो गया दूसरी निक गव यह उनी में मैं आ गया यह संत के दर्शन का फलता पुना जब तुम हाया वो यह उनी छूट गई राजा के घर में पैदा हो गया यह संत के दर्शन का फलता तीसरी बार जब संत का दर्शन हुआ का परिवार्पा पी प्रें मेजब अजिप रें मेजब लुटा हो गाया की प्रेम जब अनंत हो गया रोम रोम संत हो गया प्रेम जब अनंत हो गया रोम रोम संत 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 हो गया तेम जब तेम जब तेम जब अनन्त हो गया तो मेरो मसंत हो गया तेम जब अनन्त हो गया तो मेरो मसंत हो गया कि प्रसाद के भी परिक्रिया कर लो आप पता है जिसे पकड़ के लाए हो मेरा उपनाम पता नहीं आपको मेरा उपनाम बावरा है है ना तो है कि न वो होस में थे न हम होस में थे और दोनों मुहबबत की आगोस में थे तो यहाँ पता ही नहीं लगेगा समय का आज प्रतम दिन है इसलिए भागवत जी का ब्याक्षान को हम करेंगे ही भागवत महतम की परिक्रिया पर चल रहे हैं और आर्थी के प्यारिभी करिये काहा कोम कंचन कोम मालिक्यम हस्तु, जो स्रीमत भागवत का था हाँ हाँ हमार मान नहीं जो यह बने विरीते